हाई फ्रेंड्स तिसी वीवुदत्त फ्रम साव टेक्नो गाइड आज हम उन्बॉक्सिंग यान रिभीव करने वाले हैं सैमसंग 192 लीटर टू स्टर रेफ्रीजिनेटर का जो के 2022 का मडल है अगर ये वीडियो आप हमारे चैनल में पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए अलाटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए तो फ्रेंड्स जब भी आप ये बॉक्स पैक को उपन करेंगे तो पहले अगर आपका घर में ठान है तो उसको आप कर दीजिए उसके बाद यहां पर दो टेप रहता है उसको आप पहले निकाल दीजिए उसके बाद इसको श्ट्रेट आपको उपर उठा देना है जैसे मैं अभी आपको इसको उपन करके दिखा देता हूं तो simple आप इसको उपर उठा दीजिए उसके बाद आपको direct freeze मिल जाएगा तो उसके बाद नीचे एक थर्मो कुल रेता है उसको आप निकाल सकते हैं तो यह जो freeze है यह उसका stand में खड़ा रहेगा जैसे के नीचे चारों लेक दिया गया है और freeze का overall look आप देख सकते हैं कोईची यह कुछ ऐसे दिखता है तो फ्रेंस यह freeze है आपको दो कलर में मिलता है जैसे अभी हमार पास जो रीवी उनिट है यह मैस्टी ब्लू कलर है तो सेम आपको मैस्टी रेड कलर भी मिलता है जैसे screen में आप उसका photo देख सकते हैं और यह जगह में एक beautiful texture आपको दिया गय है और नीचे की तरफ उसका texture जो है वो भी art सबसे नीचे उसका लेग से आप यहाँ पे देख सकते हैं थमों के उपर यह बट यह जगह से आप उसका जो लेग है वो देख सकते न्यांड को सको स्कोर्ण और राइटस को प्रिजगर कर सकते हैं यहां पर यह स्टैबलाइजर फ्री ऑप्रेशन है तो अभी मैं इसका बैक साइड आपको दिखा देता हूं तो यह फ्रीज का बैक साइड है तो बैक साइड में आप देख सकते हैं एक स्मूथ सेप्टी कवर दिया गया है जैसे पूराना कुछ फ्रीज हुआ या आज के डेट में भी 192 लीटर का कोई भी फ्रीज लेते हैं तो मैक्सिमम फ्रीज में आपको यहां पर ग्रील देखने क लीए मिलता है तो इसका ग्रिल जो है यह इंसाइड है और ऊपर आपको एक स्मूथ सेप्टीKY कवर मिलता है अगर आप इसको कपड़ा में इस को क्लिन करना चाहते है तो भी ले आप कर सकते हैं तो यह फ्रीज का व्यक्र «क्लॉज लूख। का ट्लुप है कर दिया लग क आप 80% यहां पर कवर अप है और नीचे यहां पर एक ट्रे दिया गया है जिसे कि यह फॉस्ट क्री नहीं है तो कभी भी ज्यादा बरफ अगर फ्रीज का body में scratch नहीं होगा जैसे फ्रीज में नॉर्माली उपर से नीचे तक जो door का handle रहता है उसमें अगर आप open करने जाएंगे तो आपका nail चोहे वो body में टक्रा जाता है और कुछ दिन के बाद वहां पर scratch हो जाता है बट यह जो Iceland handle है इसको simple आप इसके उपर हाथ रखके खिंच सकते हैं तो आपका nail चोहे बोड़ी में touch नहीं होगा तो company यह आपका हाथ रखके यह फ्रीज को यहां से open भी कर सकते हैं तो जैसे मैं आपको पहले दिखाया था यह तो एक handle है जहां से आप कभी भी touch करते हैं तो बोड़ी में आपका nails लगेगा नहीं हमेशा आपका हाथ इसके उपर ही रहेगा आप यहां से इसे open कर सकते हैं बट company यहां पर और एक alternate option भी दिया है जैसे body के उपर की तरफ है तो यहां पर भी एक gap दिया गया है यहां से भी हाथ आप रख扯े इसको ऐसे open भी कर सकते हैं तो यह जगा में आपको दो provision मिलता है अगर आपको यह handle लिउज करना है तो भी कर सकते है यह handle अगर आप योज़ करते नहीं अगर आप यह handle होज करते है तो भी body को कोई भी scratches नहीं आएगा तो जैसे ही हम freeze को open करते हैं फ्रीज का इनर साइड कुछ ऐसा है तो फ्रीज में कुछ श्टीकर्स बगरा दिया गया है मैं उसे उपन कर देता हूं उसके बाद हम इसको पार सप्लाइ में करेंगे तो पहले में इसका जो त्रीपिन है वो दिखा देता हूं यह त्रीपिन आप देख सकते हैं यह 6 Ampeer क्य देता हूं आप जब भी freeze को open करेंगे freeze कुछ इतना तक खुलता है जैसे मैं यहां पर आपको दिखा देता हूं यां पर यहां तक खुलता है तो उसके बाद میں single आपको react दिखा देता हूं जैसिके यह उसका freezer section है तो आपको इतना ही freezer section में यह जगा में आपको तीन से चार में रखना है तो जितने आप ज्यादा रखेंगे उतना ज्यादा कुलिंग मिलेगा आपको अगर आपको कुछ भी फ्रेश सामान रखना है जिसे कुछ मीठ हुआ यहां पे मिल्क बगएरा हुआ तो यह ट्रे में आप रख सकते हैं तो यहां पे जो भी प्लस्टिक दिया गया है वह काफी अच्छा क्वलिटी का प्लस्टिक है और यह जगा में तीन र्याख है जैसे यह एक र्याख है उसके उपर एक र्याख आपको मिलत क्यांट तो कंपणी के सबसे यहाँ पर जितना भी ग्लास का सिया गया है इसमें आप 175 कजी तक का सामान रख बिंस यह काफी स्ट्रॉंग है इसमें जितना भी भारिशामान रखना है तो भी आप रख सकते हैं यह जगा में उसका बॉलब तो यह जगा में लगने हैं तो यह जगा में आपको ज्यादा स्प्यस मिल सकते हैं यह सईट देखा जयाए हैं अगर आपको था लिटर या धाय लिटर का बटल रखना है तो भी आप यह सबसे ऊपर हैra सकते हैं आपको इतना सा मिलता है तो यह जागा में आपको कम्पनि प्रोवाइड करता है तो इसके घ्रूम में आप आप अपसक़ते हैं यह आपको अच्छ MORE गास्केट मिलता हैं और सिमें को यह अब बीकट कर देख सकते हैं तो यह प्रिज के साथ आपको तिन चार पेपर डॉक्त मिलता है तो इह कंप्रेसर का वारंटी काड है तो आपको यह जगा में एक की मिलता है जो के फ्रीज को आप लॉक कर सकते हैं बठ यह कि Y यह प्लास्टिक में बना है उसके साथ साथ यहां पर आपको इसका इूजर मानौल भी मिल जाता है तो नेक्स्ट आपको और एक इजी रेफ़र गाइड मिलता है जिसमें पूरा इंस्ट्रक्शन दिया गया है आप यह फ्रीज को कैसे ऑपरेट करेंगे और इसमें क्या-क्या आपको साथ दानी बरतना है तो जब भी आपको फ्रीज लॉक करना है सिंपिल यह जो प्लास्टिक का की दिया गया है यहां पर इसके बाद उपर की तरफ कर देंगे तो यह लॉक हो जाएगा फिर से अगर अनलक करना है तो सिंपिल आपको इसे राइट सेट घुमा देना है उसके बाद अगर आपको ओपन करना है तो भी आपकर सकते हैं तो कंपनी के हिसाब से इसका अंदर जो आपको फ्रीजर के दिखाएगा तो यह refrigerator को आप आपका घर का inverter में भी चला सकते हैं जैसे के कोई-कोई एरिया में पावर आउटेज रहता है जैसे के आदा गंटा एक गंटा रहता है तो टाइम में अगर आप इसका जो पॉइंट है वो पॉइंट को इनवर्टर में कनेट कर देते हैं तो यह फ्रीज आराम से आपका घर का इनवर्टर में चल जाएगा तो यह बहुत ही कम पावर लेता है जैसे के कंपनी के हिसाब से यह सालाना 308 किलोवार पावर कंजूम करता है अगर देखा जाए तो एक महिना में आपको ओनली 16 उनिट का ही भी लाएगा तो यह जो रेफ्रीजेटर है इसमें इनविल्ट स्टैबिलाइजर दिया गया है आपको अलग सा स्टैबिलाइजर लगाने का ज़रूरत नहीं है अगर आपका घर का करेंट जो है 130 बोल्ट से लेके 300 बोल्ट के अंदर फ्रॉक्ट्वेशन होता है तो भी यह फ्रीज को कोई भी लुक्रा नहीं होगा नास्ट में हम यह फ्रीज का वारेंटी के बारें बात करते हैं जैसे के मैं इसका वारेंटी काड आपको दिखाया था तो कंपनी पर के उपर आपको दस साल का वारेंटी देता है and O assum bott acquire ग आप को एक साल का वारेंटी मिलता है तो फ्रेंट जैसे मैं आपको ये freeze का डीटेल्स दिखाया, तो ये एक budget freeze है। जैसे कि अगर आपका घर में कम मेंबर है, एक कपल, एक दो बच्चे हैं तो ये freeze आपके लिए best है। अगर आप bachelor है, तो भी आप ये freeze ले सकते हैं। तो ये फ्रीज आपको online site में 13500 रुपे क्या सपस मिल जाता है तो नीचे में ये वीडियो का description में इसका best link दिया हूँ वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं अगर ये फ्रीज रिगार्डिंग अगर आपका कुछ भी question है तो comment section में आप मुझे comment कर सकते हैं मैं बहुत जल्दी उस कांसर आपको दे दूँगा तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफी helpful रहा होगा अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा like and share जरूर कीजिएगा अभी आप हमको facebook, instagram और twitter में follow कर सकते हैं तो हमारा social media का लिंक आपको description में मिल जाएगा तो ऐसे ही देखते रहे हमारे channel till then स्टेटिव